सराप सेलस्मेन के साथ हुई लूट का पुलिस ने किया कुलासा पुलिस ने एक अभियुक्त को किया गिरफतार देर लाख रुपए किये बरामत कैंठाना छेतर में बीते दीनों हुई थी सराप सेलस्मेन के साथ लूट जी आपको बता दें कैंठाना छेतर में बीते दीनों हुई सराप सेलस्मेन के साथ लूट के मामले में क्राइम ग्रांच और कैंठानी की पुलिस में मामले का खुलासा करते हुए एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है जिसके कबजे से पुलिस ने डेर लाख रुपए बरामत किये पकड़े गया अभियुक्त का नाम रिंपू जो की पते पुर्चिले का निवासी है उसे पूछताच की जा रही है जिहां आपको बता दें कि बीती 26 तारिक को दिन दहाडे लुटेरे ने लूट की खटना को अंजाम दिया था जिनको CCTV फुटेज में पहचानते हुवे कुलिस ने कारवाही कर एक अभियुक्त को गिरफ्तार दिया है जबकि दो की तलाश अभी जारी है फिरो रिपोर्ट आइपियर कुछ उनके काज़ात थे और लगबग सवा तीन लाग रुपे रखे थे इस घटना के बाद जो है वो मुकदमा थाना चेतर में लिखा गया था और तब्काल पुलिस ने घरवाई शुरू की थी इसमें जो मल्टी लेबल पार्किंग और उसके आसपास जो CCTV कैमरास थे उनकी गहनता से चानवीन की गई थी इसमें थाना चावनी पुलिस और हमारा सब्लाइंस टीम और उक्राइम ब्रांच है उन लोगों ने बड़ी महनत के साथ में उन मुल्जिमों को उनकी पैचान कराई गई थी और उनको जब देखा तो उसमें दो मुल्जिमों की पैचान हुई थी जिसमें एक रिंकू गुर्फ राजेश्वर है जो थाना आउंग जनपत पतैपुर कर रहने वाला है और दूसरा मुल्जिम जो है वो सुनील कुमार लोदी ये भी जनपत पतैपुर कर रहने वाला है इनकी पैचान की लिए थी और आज इनमें से एक रिंकू को थाना पुलिस द्वारा के रिफटार किया गया है और इसके कबजे से जो रूट के लगबग एक लाग पचास हजार के करीब जो कम है वो बरामत की गई है ये रिंकू के बारे में पता चला है कि ये इसके उपर दस ग्यारा मुकदमे है और पतैपुर से ये इस्टिशीटर है इसके उपर तमाम और भी मुकदमे हो सकते हैं इसकी चानबीन की जा रही है और जो अन्य जो अभ्यूक्त है उसकी गिरफतारी की अब प्रयास के जाए जो अब आधिये उसने भी असेट आचाना है तो सिस्टिशी फिटेज ने इसका बड़ा क्लिया था अब उसका पूस्ताहिं के आपको फोटोस देंगे हुए जए लाशीज़ा मुक्त है अब जाने मुक्त है इसके ये इसकी जोली अबगों इसकी बा करुंग करुंग